इसलाम अलेकूम स््टूडेंट्स लास्ट एक्ट्टेर में हमने क्वंटम मेकनिक्स चेप्टर पॉर यो और इल्ल्जा इनको देखा था तो आज जो है हम चेप्टर फाइव की जो इल्ल नाझ देखने ने जो जो जोdonal यह प्रॉब्लम नंबर 5.1 है चैप्टर 5 की इसका पार्ट B है इसमें प्रॉब्लम जो है 5.2 फाइंड लेवल ऐफ पार्टिकल वो जो फीशन इसका के रहें यह इसके स्लूशन दिया कैं़ एफ फूस्टेप में स्टेप बास्टेप इसको सूर्ण गिया गया है आगे इसकी प्रॉब्रम 5.3 है इसको भी स्टेप बेस्टेप स्टेप सोल्व किया गया है यह चेप्टर 5 है यह भी बहुत इंपॉर्टर चेप्टर है आगे इसमें प्रॉब्रम हाती है 5.4 फांड दा एगन वैलियो दे आगे स्टेट अफ दा स्टेट अप्रेटर एस अफ इलेक्टर इन दे डिरेक्शन आप यूनेट वेक्टर एंड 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 एक्स दी प्लेंड तो यह इसका परमूले है और इसमें यह परमूले में एंड एस की जो वैलियों है वेसारी पूट करनी ए इस पिन मैट्रिक्से मारे बास साथ एक्ससेट वाई और साथ जी उनकी वैलियों है इस परमूले में हमने पूट करनी होता है जो आसपेस के ऐगन वेक्टर और एगन वैल्यो की पायंट करनी है पर भी है को एसपिन अपट प्रोबाई लान्सव देम परबैक। तो इसकी वैल्यो आजानी है यह वो प्राब्लम फाइफ मेंट फाइफ है find the eigen values and eigen state of a spin operator s head of an electron in the direction of a unit vector n where n is arbitrary same here problem 4 गिदर आईए भी बोच इजी प्राब्लम देए अगेश का पाओ भी आईए find the probability of meaning s head is equal to minus s cut divided by 2 आगे पिर ये पाओ शीज का problem 5.6 the Hamiltonian of a system is as particular selon sigma dot n sigma is constant with the direction of energy and is arbitrary unit vector sigma x sigma ys and sigma z are polymatics find the energy eigenvalues and termalized eigenvector of h head ये पाओ इसका ये step by step इसको solve किया गया है तो आगे भी ये इसका पाओ भी है find our transformation matrix the act and is is h तो अगे भी a problem 5.7 consider system of total angular momentum j equal 1 as shown figure the operator j head x j head 1 and j head z what are the possible value when meeting j head axis we calculate j head z and j head z scale and then j head z if the system is in the state j head x equal minus h cut a part b is ka or a part c last page ka part d part a problem 5.8 is key consider a particle of total angular momentum j equal 1 find the matrix for the component of j along a unit vector with arbitrary direction and find its eigenvalue and eigenvector your problem is 5.8 your most important problem app you have 5.10 find the angle between the angular momentum and equal 4 and the the axis for all possible orientations means 3 and the axis for all possible जो जावन है तो के दावरिए स्कमुटेशन रिलेशन बिट्वें दा फॉल्लेंग ऑपरेटर यहां पे जो कमुटेशन रिलेशन है ऑपरेटर का इसको फॉइंड करना है बहुत ही पॉंटर्ट प्राब्रम है यह अभी बहुत एज़ी इस कमुटेशन रिलेशन को आपको बिजन में रखना है यह थी इस चैप्टर की लास्ट प्राब्रम 5.11 बार वात्त में अब आपको अब नेक्स्ट लेक्टर में जो बाकी प्राब्रम्स आं सोड़ प्राब्लम्स देंवर और ओब्रेशन को देखेंगे जाब